Example number 1, add the rational number minus 4 upon 3 and 2 upon 5, देखो इदर हमें क्या करना है, minus 4 upon 3 and 2 upon 5, इन दोनों rational numbers को क्या करना है, add करना है, देखो add का मतलब हमें क्या करना है, इन दोनों को plus करना है, किस को plus करना है, minus 4 upon 3 plus 2 upon 5, इन दोनों को हमें क्या करना है, add करना है, देखो कैसे add करेंगे इनको, सबसे पहले जब भी हम fractions को add करेंगे या rational numbers को add करेंगे तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पर LCM लेना पड़ेगा 3 और 5 इन दोनों का क्या करूँगा मैं LCM ले लूँगा सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ side से 3 और 5 इन दोनों का LCM ले रहा हूँ ठीक है ना देखो इदर हमेरिशा LCM लेते टाइम आप prime numbers का ही divide लगाओगे prime numbers जानते हैं आप सब तो देखो 3 एक prime number है तो 3 का divide लगाया 3 बंजा 3 अब 5 में जाता तो 5 as it is अब वो ही 5 का divide लगाया 1 आपका as it is 5 बंजा 5 तो अगर हम इसका LCM देखें तो LCM कितना आगया 3 5 जा 15 कितना के पास 15 अब हम क्या करेंगे 15 को नीचे लिख लेंगी ठीक है बात के लिए रहे अब देखो इदर अब कैसे करेंगे इस 3 का divide हम इस 15 में लगाएंगे क्या बोला मैंने इस 3 का divide हम क्या करेंगे 15 में लगाएंगे और जो भी आएगा उसको उपर वाले नंबर से मल्टिप्लाइ कर देंगे देखो 3 का divide 15 में लगाओ किते रहम से आएगा 5 ताइमस हना 3 5 जा 15 अब 5 को क्या करेंगे हम माइनस 4 से मल्टिप्लाइ कर देंगे माइनस 4 इन्टू 5 बात के लिए रहे प्लस का sign as it is अब इस 5 का divide लगाएंगे किसके अंदर 15 के अंदर नीचे वाले numbers का आपको divide लगाना है और जितने times आएगा उसको उपर वाले number से multiply करना है जब आप 5 का divide लगाओगे 15 में तो किते times आएगा 3 times हैना 3 को क्या कर देंगे हम 2 से multiply कर देंगे ठीक है देखो कितना हो गया minus का 20 plus 3 2 जा 6 upon 15 ठीक है 20 में इसे 6 गया कितना बज़ गया minus का 14 upon 15